जय माता दी। मैं आचार्य आशीष सेमवाल आपका स्वागत करता हूं Astro Kalganana में। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं सितंबर महीने का राशिफल कन्या राशि वालों का कैसा रहेगा। कैरियर की दृष्टि से उन्नति, भाग्य, दाम्पत्य जीवन, रोजगार, व्यवसाय, नौकरी संबंध में, स्वास्थ्य संबंध में, विद्यार्थियों के लिए पठन पाठन संबंध में, संतान पक्ष के लिए प्रेम अफेयर लव लाइफ संबंध में, भूमि भवन प्रॉपर्टी की स्थिति कैसे रहेगी, धन की स्थिति कैसे रहेगी। जो कन्या राशि वाले विदेश में रहते हैं या विदेश जाना चाहते हैं या विदेश से जुड़ा हुआ रोजगार स्वदेश में करते हैं, उनके लिए कैसा रहने वाला है ये सितंबर का महीना। जो राशिफल मैं बताने जा रहा हूँ ये चंद्र राशि के आधार पर, यानी कि आपकी जन्म पत्रिका जन्म कुंडली की जो राशि बनती है उस राशि के आधार पर। अगर आपको अपनी चंद्र राशि पता नहीं, इस राशिफल को आप अपने प्रचलित नाम राशिफल पर घटित कर सकते हैं। समझने के लिए यहाँ पर मैंने बोर्ड पर कुंडली का निर्माण किया, जहाँ पर छह अंक लिखा वो आपकी राशि कन्या राशि है। कन्या राशि के स्वामी बुध ग्रह बनते हैं, वो आपके एकादश में विराजमान है। जहाँ पर चार अंक लिखा हुआ है वहाँ पर विराजमान है। और आपके व्यय भवन में जहाँ पर पांच अंक लिखा हुआ है वहाँ पर सूर्य ग्रह विराजमान है। आपकी राशि में केतु शुक्र ग्रह विराजमान है। आपके सप्तम भाव में जहाँ पर बारह अंक लिखा वहाँ पर राहु ग्रह विराजमान है। जहाँ पर ग्यारह अंक लिखा हुआ वो आपका छठा भाव, वहाँ पर शनि ग्रह विराजमान है। आपके भाग्य में जहाँ पर दो अंक लिखा वहाँ पर शुक्र ग्रह विराजमान है। और आपके कर्म भाव में जहाँ पर तीन अंक लिखा वहाँ पर मंगल ग्रह विराजमान है। और इस महीने तीन ग्रहों का परिवर्तन होगा। पहला सूर्य, जो सूर्य आपके व्यय भवन में यानी कि अपनी राशि सिंह राशि में है, वो आपकी राशि कन्या राशि में आ जाएंगे सोलह सितंबर को। शाम के समय के बाद आपकी राशि में सूर्य का परिवर्तन होगा। साथ में आपकी राशि के स्वामी जो बुध ग्रह हैं उनके दो परिवर्तन इस महीने होंगे। एक तो चार सितंबर को होगा, वो आपके लाभ से निकल करके आपके व्यय भाव में चले जाएंगे, जहां पर पांच अंक यहाँ पर चले जाएंगे और यहाँ पर वो बाईस तारीख तक रहेंगे। तेईस तारीख को, तेईस सितंबर को वो आपकी राशि में ही कन्या राशि में आ जाएंगे बुध ग्रह। और तीसरा ग्रह जो है वो शुक्र ग्रह है। शुक्र ग्रह अभी आपकी राशि में ही विराजमान है। अठारह सितंबर को शुक्र ग्रह आपके धन भाव में चले जाएंगे, यानी शुक्र की अपनी ही राशि वहां पे बनती है तुला राशि। तुला राशि के स्वामी शुक्र बनते हुए अपनी ही राशि में चले जाएंगे। तो आपके लिए इस महीने अच्छे संकेत बहुत मिल रहे हैं। एक सिर्फ ये है कि आपके राशि से व्यय भवन में सूर्य ग्रह बैठे हैं, लेकिन सूर्य ग्रह अपने ही राशि के वहां बैठे, लेकिन शनि के साथ जो संबंध बना है ये संबंध आपके लिए थोड़ा इस महीने आपने वाद विवाद से बचना है और क्रोध नहीं करना है। कन्या राशि वालों को बिल्कुल भी क्रोध नहीं करना है, क्योंकि ईगो पैदा होगा, अहंकार पैदा होगा, आपके अंदर, क्योंकि मंगल जो है दिग्बल में प्राप्त है, मंगल को आपके कर्म में बैठे हुए हैं, आपके कैरियर भवन में बैठे, इनकी दृष्टि आपकी राशि के ऊपर है, यानी कि आपके अंदर एनर्जी, ऊर्जा आपके अंदर इस महीने रहने वाली है। इस ऊर्जा को अगर आप अपने काम में लगाएंगे, अपने कारोबार में लगाएंगे, अपने नौकरी इत्यादि में लगाएंगे, या इस एनर्जी को आप अपने बुद्धि के, बुद्धि का सही निर्णय लेने में लगाएंगे, कर्मों में लगाएंगे, तो आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाला है। और अगर ये एनर्जी अगर आपके वाद विवाद में लग गई, किसी के, के साथ नोक झोंक में लग गई, तो कहीं ना कहीं आपको इस महीने विवादों में फंसना पड़ सकता है। परिवार में क्लेश, घर में क्लेश, दाम्पत्य जीवन में क्लेश, मित्र के साथ क्लेश और नौकरी में क्लेश, व्यापार में क्लेश देखने को मिलेगा। इसलिए आपने इस महीने शांत रहना है कन्या राशि वालों, क्योंकि आपके लिए बहुत अच्छे योग बने हुए हैं, क्योंकि आपकी राशि के मालिक लाभ भवन में हैं। बहुत अच्छी बात है, लाभ के अवसर आपको मिले हैं। शेयर मार्केट, लॉटरी, सट्टा इत्यादि में आपको धन प्राप्त होने के योग बनते हैं। साथ में व्यय में भी जाएंगे तो स्थानांतरण का योग बनेगा। आप अपने कारोबार में भी चेंजिंग कर सकते हैं। अगर आप नौकरी चेंज करना चाहते हैं पूरे 20 दिनों में तो आप कर सकते हैं। बुध का व्यय भाव में जाना स्थानांतरण का भी योग बनाता है। अगर आप स्थानांतरण नहीं करना चाहते तो थोड़ा अपने अंदर धैर्य रखेंगे तो स्थानांतरण में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। जहां पे काम कर रहे थे वहीं पे करना चाहते तो वहीं पर रहें। वाद विवाद में फंसेंगे तो बुध भी आपको हटाने में देर नहीं करेगा। तो इसलिए उसके बाद बुध आपकी ही राशि में आ जाएंगे तो बहुत अच्छा योग बनेगा। राशि के मालिक राशि में और साथ में आपके धन भाव के मालिक जो है आपकी राशि में, शुक्र का देखिए धन भाव के मालिक आपके राशि में हैं, तो यानी कि धन की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी, परिवार की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। साथ में शुक्र जब परिवर्तन करके 18 सितंबर के बाद धन भाव में चले जाएं तो बहुत अच्छी स्थिति आपके धन की रहने वाली है। इसके लिए आपने थोड़ा खान पान पर कन्या राशि वालों को थोड़ा परहेज करना पड़ेगा। बाहर की चीजें आपने नहीं खानी, तीखा व्यंजन नहीं खाना है। और क्योंकि शुक्र जब द्वितीय भाव में जाएंगे, धन के भाव में जाए, खर्चा भी कराएंगे, आपके शौकों पे पैसा खर्च होगा, आपकी लग्जरी लाइफ पे पैसा खर्च होगा। साथ में आप व्यंजन खाएंगे, तीखा व्यंजन खा सकते हैं, मनपसंद चीजें आप खा सकते हैं, मनपसंद चीजें आप खरीद सकते हैं 18 सितंबर के बाद। अगर आप खान पान पर परहेज रखेंगे तो स्वास्थ्य में भी आपका सुधार रहेगा, दाम्पत्य जीवन में भी मधुरता आएगी, प्रेम अफेयर लव लाइफ में भी मधुरता जब शुक्र का आपके राशि में रहना, साथ में जब शुक्र द्वितीय भाव में चले जाएंगे तो आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनाएंगे, प्रेम अफेयर में, में भी, प्रेम संबंधों में भी मधुरता आप ही आने के योग है। लेकिन राहु का जो योग बना हुआ है आपके दाम्पत्य जीवन में, वो आपके लिए कतई भी ठीक नहीं है। राहु दाम्पत्य जीवन में पार्टनरशिप के कामों में विवाद पैदा करने का योग बनता है यहाँ पर। लेकिन शुक्र की दृष्टि है साथ में, अगर आप, मैंने कहा ना, अपने अंदर कंट्रोल रखेंगे तो दाम्पत्य जीवन में भी कोई मतभेद नहीं आएंगे। आपका खर्चा जो है स्वास्थ्य पे भी नहीं होगा, कोर्ट कचहरी में भी नहीं होगा, विवादों में भी आपका खर्चा नहीं होगा, क्योंकि सूर्य और शनि का भी योग बना हुआ है, मंगल आपकी राशि को देख रहे हैं, सप्तम में राहु हैं, इसलिए आपने विवादों से बचना है। दाम्पत्य जीवन में भी खटपट हल्की फुल्की रह सकती है, लेकिन शुक्र जो है आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता घोलने की पूरी कोशिश करेंगे ही करेंगे। और पार्टनरशिप के कामों में भी जो अनबन चल रही है, क्योंकि अनबन चल रही है वो राहु के कारण चल रही है। राहु के उपाय बताऊंगा मैं, वो करेंगे तो उससे लाभ होगा आपके लिए। अच्छी बात है शनि का, वैसे तो शनि छठे भाव के जो है बहुत उत्तम है, भाग्य के देव गुरु बृहस्पति उत्तम है इस महीने, और आपके लिए कर्म के मंगल बहुत उत्तम है, बुध का बहुत उत्तम योग है, शुक्र का बहुत उत्तम योग है, इतने सारे ग्रहों का आपका बहुत उत्तम योग है। भाग्य का साथ मिलेगा, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, एनर्जी आपके अंदर आएगी, आपके काम बनेंगे, भूमि प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा। कैरियर के लिए बहुत उत्तम है मंगल, आपके कैरियर में ग्रोथ देगा, एनर्जी आपको देगा। और आपकी जो ऐसा जो लाइफ लाइफ पार्टनर हैं या आपके सहयोगी हैं, वो मंगल एंजल के रूप में आप उनका उन उनके साथ आपका प्रेम बनाएंगे, और साथ में आपके काम बनाने का काम भी एंजल के रूप में मंगल ग्रह यहाँ पे करते हैं। और आपके काम बनेंगे, आपको सरकारी विभागों में या आप प्राइवेट सेक्टर में हैं वहाँ पर आपको मान सम्मान प्रतिष्ठा मंगल यहाँ पर बहुत उत्तम फल देते हैं। तो ये आपके लिए बन रहा है इस महीने। भाग्य का साथ, नवीनता आपके अंदर आने का, आपकी अंदर की कमियों को मिटाने के लिए सबसे बड़ी बात है बृहस्पति भाग्य में है तो कमी मिटाने का काम आपने करना है अपने अंदर, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जब आपको देखते हैं तो कमियों को दूर करना है, अपने अपने जो भी अवगुण हैं आपके उन अवगुणों को दूर करिए, अपने अंदर अच्छाई लाइए, और अच्छाई से ही जीवन बहुत अच्छी तरह चलता है। तो ये ये योग आपके लिए बहुत उत्तम है। संतान सुखों की वृद्धि, देखिए पुत्र संतान का योग, संतान सुख का योग, प्रेम अफेयर लव लाइफ के लिए, विद्यार्थियों के लिए, पठन पाठन के लिए बहुत उत्तम योग आपके लिए बना हुआ। उच्च शिक्षा के लिए, विद्यार्थियों के लिए देवगुरु बृहस्पति ने बहुत अच्छा योग आपके लिए बना रखा है। जो लोग विदेश में रहते हैं, विदेश में रहने वालों के लिए ठीक है, बहुत अच्छा है, लेकिन वाद विवाद से आपने भी बचना है। विदेश का लाभ, धन का लाभ, ऐश्वर्य, मान सम्मान, प्रतिष्ठा आपको मिलेगी मिलेगी, लेकिन कलंक से आपने भी बचना है कि शनि की दृष्टि व्यय भवन पर है, सूर्य का आपस में संबंध है, इसलिए आपने वाद विवादों से जितना बचेंगे तो बढ़िया रहेगा। जो विदेश से जुड़े हुए रोजगार स्वदेश में करते हैं उनको भी वाद विवाद में बचने की जरूरत है। विदेश के परमानेंट विदेश के मालिक जो हैं वो मंगल बनते हैं, वो आपके कर्म में बैठे हुए हैं, तो कर्म का फल आपको मिलेगा। आपके अंदर एनर्जी से आप अपना काम बहुत अच्छा चलाएंगे विवाद से बचने के बाद। ये आप आपके लिए बहुत उत्तम बात है। प्रॉपर्टी का सुख, माता के स्वास्थ्य में सुधार, पिता के स्वास्थ्य में सुधार, बड़े भाई से लाभ, ये आपके लिए बहुत अच्छा बना हुआ। बहनों से सहयोग का योग बना हुआ, बुआओं से सहयोग का योग बना हुआ, कन्या राशि वालों का धन की स्थिति सुधरेगी। अगर आपके अंदर थोड़ा बहुत रोग की समस्याएं तो रहेंगी क्योंकि बारहवें सूर्य हैं, आपके राशि में केतु हैं, सप्तम भाव में राहु हैं और थोड़े हल्की फुल्की स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतें हैं। उपाय देख लीजिए आपने करने हैं उपाय, जैसे एक तो आपने राहु का उपाय करना है बुधवार के दिन, पहले तो गणेश जी के बारह नाम उच्चारण करने, साथ उसके बाद आपने 108 बार ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र के द्वारा आपने गणेश जी को दुर्वा चढ़ानी, गणेश जी को लड्डू का भोग लगाना है। ये उपाय करने से आपके राहु संबंधित जो भी व्यापार में, दाम्पत्य जीवन में, पार्टनरशिप के कामों में या आपके अंदर जो चिड़चिड़ापन है वो कहीं ना कहीं समाप्त हो जाएगा। गोमूत्र का सेवन करना है। और दूसरा, आपने सूर्य के लिए भी रविवार के दिन आपने दान पुण्य, लाल वस्तुओं का दान पुण्य करना है। अगर आप चाहते हैं मंगल का भी सही फल आपको मिले तो मंगलवार के दिन आप हनुमान जी के दर्शन करिए, शनिवार के दिन हनुमान जी के दर्शन करिए, हनुमान चालीसा का पाठ करिए, ये आपके लिए बहुत उत्तम बात हो जाएगी। ओम नमः भगवते वासुदेव मंत्र का भगवती की सेवा करने से आपके जीवन में जो भी संकट है, परेशानियां हैं, वो परेशानियां दूर हो जाएंगे। प्रिय दर्शकों, अगर आप अपनी जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं या बनवाना चाहते हैं, नीचे दिए हुए नंबरों पे आप संपर्क कर सकते हैं। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।